हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 10 Pro Max के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके साउंड्स के बारे में कि हमें यहाँ पे साउंड में क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करें, आप लोग सेटिंग्स ओपन करें, उसके बाद हमें साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना पड़ता है। अ, पहले में कुछ नोटिफिकेशन है, रिंगटोन्स चेंज करना है, रिंगटोन्स चेंज कर सकते हैं, इनके ऊपर हम आप लोग को पर्टिकुलर वीडियोस प्रोवाइड कर देंगे। ओके, एंड उसके बाद आता है एडजस्ट वॉल्यूम का, इसमें आप लोग वॉल्यूम एडजस्ट कर सकते हैं, मीडिया वॉल्यूम हो गया अपना, ringtone volume, alarm volume. Okay, उसके बाद साउंड असिस्टेंट की बात करें यहाँ पे तो हम इसको साउंड को एडजस्ट कर सकते हैं मल्टीपल ऐप्स के माध्यम से और मल्टीपल ऑडियो के सोर्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ओके, उसके बाद साइलेंट मोड की बात करें तो साइलेंट मोड यहाँ पे देखने को मिलता है, प्लस साइलेंस मीडिया मोड भी हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। Okay, and do not disturb में हमें देखेंगे यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब देखने को मिलता है। डू नॉट डिस्टर्ब में हम स्केड्यूल लगा सकते हैं, कब स्टार्ट होना चाहिए, कब बंद होना चाहिए एक्सेट्रा। उसके बाद नोटिफाई अबाउट कॉल्स की बात करें तो नोटिफिकेशन चाहिए आप लोग को कि कॉल का नोटिफिकेशन चाहिए डू नॉट डिस्टर्ब में, तो एनी वन कर सकते हैं आप लोग, या फिर कॉन्टैक्ट ओनली कर सकते हैं, या फिर स्टार्ट कॉन्टैक्ट ओनली कर सकते हैं, या फिर किसी भी में नहीं करना तो नन आप लोग यहाँ पे रख सकते हो। ओके, उसके बाद अगर वाइब्रेट की बात करें तो हम यहाँ पे रिंगिंग में वाइब्रेशन लगा सकते हैं, साइलेंट मोड में वाइब्रेशन लगा सकते हैं, एंड टैप करने में, टैप करने में वाइब्रेशन चाहिए तो वो भी कर सकते हैं। एंड यहाँ पे थोड़ा सा एडवांटेज ये मिलता है कि आप लोग इसमें थोड़ा सा कैटेगरी वाइज सेट कर सकते हैं कि मीडियम वाइब्रेशन चाहिए, मीडियम चाहिए, लाइट चाहिए, स्ट्रॉन्ग चाहिए। ओके, सो डिपेंड करता है। उसके बाद सबसे लास्ट में साउंड इफेक्ट यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है ना। एंड यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स में साउंड को एडजस्ट यहाँ पे नहीं, एडजस्ट नहीं, एडिशनल सेटिंग्स में हम यहाँ पे काफ़ी सारे साउंड यहाँ पे हम डाल सकते हैं, जैसे कि टच साउंड हो गया, डायल पे टोन्स हो गया, ये सब चीज़ें। ओके, साउंड इफेक्ट में यहाँ पे हम साउंड वगैरह को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, इक्वलाइजर वगैरह देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो ये सब फीचर हमें यहाँ पे साउंड्स में देखने को मिलते हैं। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब माफ़ करना, माफ़ करना, माफ़ करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.